नागरिकता कानून के विरोध में रविवार को जामिया इलाके में किया जा रहा है प्रदर्शन उग्र हो गया है। प्रदर्शनकारियों ने तीन बसों और कुछ गाड़ियों में आग लगा दी। इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज किया और आंसू गैस के गोले छोड़े। उपद्रवियों को पकड़ने के लिए पुलिस जामिया विश्वविद्यालय में घुस गई और गेट बंद करा दिया गया।
जिसके बाद कई छात्रों को पुलिस ने हिरासत में लिया। छात्रों को छुड़ाने की मांग और लाठीचार्ज के विरोध में छात्रों ने दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचकर घेराव किया। छात्रों के विरोध को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने हिरासत में लिए गए सभी छात्रों को रिहा कर दिया है। न्यूज एजेंसी ने सूत्रों के हवाले से बताया कि पुलिस बाहरी उपद्रवियों को पकड़ने के लिए कैंपस में घुसी थी। जामिया में छात्रों पर हुए लाठीचार्ज के विरोध में उत्तर प्रदेश में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के छात्रों ने भी प्रदर्शन किया। इस दौरान उत्तर प्रदेश पुलिस ने छात्रों पर लाठीचार्ज किया। मौलाना आजाद यूनिवर्सिटी हैदराबाद, उत्तर प्रदेश के बनारस हिंदू विश्वविद्यालय और बंगाल के जाधवपुर यूनिवर्सिटी के छात्रों ने भी प्रदर्शन किया। दिल्ली पुलिस के पीआरओ एमएस रंधावा ने बताया कि हिरासत में लिए गए सभी छात्रों को छोड़ दिया गया है। इन छात्रों को कालकाजी और न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी के थाने में रखा गया था।